हेलो स्टूरिंट्स वेलकम बैक नो माई यूट्यूब चैनल सो लेट्स स्टार्ट नेक्स टॉपिक्स ओफ यूनेट थर्ड विच इस बार मेगनेट एंट इस प्रॉपर्टीज तो सब तो बहला बचे थो नूँ बार मेगनेट पता होना चाहिए था कि बार मेगनेट की ची ऊलोलर पीस होना है मेगनेट Da? Dial Nasiov East and North Pole of equal Strength, Equal Strength मतला बचे जिनना नॉर्थ पॉल होएगा, उनना ही पर्टिकुलर साउथ पॉल होएगा, ठीके, था नू तो कलर दिख रहाया कि बलैक कलर द हा साउथ पॉल और रेट कलर दा, जो आ नॉर्थ पोल शो किता होया विचितन इन पार्ट, ठीक है, by small distance, so एदी विचे जो एक small distance हा, so नौर्थ तो लेके south pole तक दी distance नो सी 2L देनाल शो कर देनाया, is that clear, अगे दिखो, one end of a bar magnet act as a north pole, एक जड़ा हिस्स हाया बचे जो नौर्थ पोल दी तरह act करताया, जदी की दूसरा हिस्स हा के दा south pole दी तरह act करताया, so the distance between the north and south pole, north and south pole दी विचकार बचे जो distance हुन्दा हुन्हों असी magnetic length of the bar magnet के देनाया, एन्नी चीज़ क्लेर होगी, magnetic length of a bar magnet is about 0.84 times the geometrical length और actual length, छीक है, so next आ जो properties of a bar magnet, हुन बार मेगनेट बचे किद्दा दा act कर दाया, so दियां की properties हुन्दिया या किद्दा दा बिहेवियर हुन्दा है, number one is property of attraction, attraction means कि कुछ materials नो small pieces of material नो आपने वाल attract कर दा, poles of a magnet having property of attraction attract small pieces of magnetic material like iron, steel, cobalt, nickel, etc. ठीक है, the strength with which a magnetic pole attracts is known as a pole strength, एक बचे particular pole किसे छोटे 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 pieces नो अपने वाल attract कर दा, किन्नी strength देना आलो नो attract कर रहे है, उन्हों असी बोल दिन्या pole strength, more the pole strength, जिन्नी जाधा pole strength होएगी, उन्नी जाधा उदे विच attraction दी जो power आउन्नी जाधा होएगी, जे थोड़ अबचे magnet शोटा है, एधा मतला pole strength काट ता, जड़े होर आसपास, मा अट्रेक्ट करन दी capacity cut होएगी, तुसी बार मेगनेट थोड़ा वड़ा लेलो, इधा मतला होदी strength increase होगी, जे strength increase होगी, ता power of attraction is also increased, जड़े होगी, जो नेक्स देखो, the poles are not situated at the exact end of the magnet, but a little inside near the ends of the magnet, चीक है, जो एनी आकी सिरफ अंदर ही होएगा, जिस तक विजड़ी होदी या, magnetic field दा effect होँदाया, second आजो property of alignment, alignment मतला होँदाया, इक ही line दे विच आजाणा, हुन तुसी किया, bar magnet लो, इस तरह दा bar magnet लो, उन्हों सेंटर विचो thread पाके लटका दो, जिद्धा ही तुसी लटकाऊंगे, तर्ती दा मानलो, आ अर्थ या सड़ी, आ तर्ती दा south pole आ, ते दा north pole आजेगा, अगर आ तर्ती दा north pole आ, ता magnet दा south pole जड़ाया, north pole आट्रेक्ट हो जगा, एधा मतला, always एहे एक line देविच, एक line देविच आजेगा, ठीक है, तो आथे, तो आनो दिखाया होया या, इस तरीके ना, कि इस तरीके ना जड़िया, एक alignment आजेगी, ठीक है जी, हुन, बच्चे या magnetic meridian most important हा, sometime बच्चे अगे जाके आपा पढ आजे magnetic meridian, तो बच्चे पुछ दिया, मैं magnetic meridian की हुन्दा, line joining north and south pole of the magnet are called magnetic axis, उन बच्चे देखो तो आनो center विचो line दिखरीया, पास हुन्दी, आथोड़ा magnet हा, magnet दे बिल्कुल center दे विचो एक जड़ी line निकल दिया, बच्चे उसी उन्नू बोल देननेया, magnetic axis, ठीक है, and the vertical line passes through the line is called magnetic meridian, जिडियो दे बिल्कुल center दे विचो पास हुन्दी होवे, vertical line passing through the, this line is known as magnetic meridian, तो नो असी magnetic meridian बोल देननेया, ठीक है जी, so next दिखो, next असी article करांगे, बच्चे उसी magnetic meridian था, नो पूरा detail दे विच एक्स्प्लेइन कर देता जाएगा, कि magnetic meridian कीया, नेक्स तुसी same magnets लेनेया, नौर्थ नू, नौर्थ पोल वाल लेके आनेया, तो उह की करनेगे, एक दूसरे नू, रिपेल करने, अगर साउथ नू, साउथ दे कोल लेके जानेया, तो आर अलसो रिपेल लिच दे, अगर तुसी unlike magnetic, magnet पोल लेके जानेया, for example, नौर्थ नू, आर यहारे दा साउथ पोल, मालो तुसी नू, कट देता सेंटर दे विचो, तो आटोमेटिकल यहा साउथ पोल लेके आवला हिस्सा नौर्थ पोल बांजेगा, फर्दर तुसी आवले पीस नू, फे कट देता, कट देता ता अगेन एक पासा नौर्थ दे, दूसरा पासा स आउथ बांजेगा, फो आलवेज एक मैगनेट दा नौर्थ एंड साउथ पोल हुन्दा ही हुन्दा है, फो एदधा कदे नहीं हो सकता कि तुसी बार मैगनेट नौ सेंटर विच कट देता तुसी कहा रहे हैं कि आसी नौर्थ नौ अलग करता, साउथ नौ अलग करता, कर ह कि नहीं सकते, आटोमेटिकली जड़े या दो पोल्स बांजानगे, एक नौर्थ पोल और अधर वान इस साउथ पोल, क्लेर होगी, निक्स देखो, रिपल्शन इस श्योरली टेस्ट ओफ मैगनेटिजम, रिपल्शन मतलब, बचे नौ श्योरली टेस्ट के ओ बोल देगा, कि अगर थोट एक मैगनेट हा, मैगनेट दे कोल छोटे छोटे आइरन दे पीसीज राख दे तो उन्हों भी अट्रेक्ट कर लेगा, अगर एक बार मैगनेट दे कोल दूसरा बार मैगनेट राख देगा तो उन्हों भी अट्रेक्ट कर लेगा, ठीक है, अगर नौर्थ पो वाल लेके जाए तो उनने की करना स्टार्ट कर देना रिपेल करना स्टार्ट कर देना तो रिपर्शन वी हो सकती है शौरली टेस्ट ओफ दिस्टिंग्विश बट्वीन दा आयरन पीस आड़ अ मैगनेट लास्ट वान इस प्रोपटी ओफ इंड़क्षन वचे इंड़क्षन दा की मतलब जिद्धा ही आसी मैगनेटनों किसे आयरन पीसीज दे कोल लेके जानने या तो आटोमेटिकली जड़ी आयरन पीसीज विया वो भी हिलने स्टार्ट कर दिन दिया उधी विच वी को मैगनेटिक प्रोपटी आजान दिया ठीक है उथा नूँ पहलना भी दस्यासी कि माल लो एक बार मैगनेट लेलो इदे नाल एक छोटी जी पिन टैच कर दो इस पिन दे नाल एक और पिन टैच कर दो अगेन पिन टैच कर दो इदा मतलब आवली पिन ने कोई ना कोई प्रोपटी एक्वाइर गितियों नूँ असी बोल दन्या इंड्यूस्ड मैगनेटेजम ठीक है किसे मैगनेट दी वजाना इंडक्षन होगी उस इंडक्षन दी वजाना जडिया एक मैगनेटेजब प्रेड्यूस होगी तो इनू शॉर्ट फार्म दे विच बचे इस तरी अगे देखो अगर तुसी नूँ साउथ पोल वाल लेके जाने तो दे अट्रेक्ट एच अधर एक दूसरे नूँ अट्रेक्ट कर दिया ठीक है हमेशा ही मैगनेटिक फिल्ड लाइन नूँ जान दिया बच्चे नौस तो साउथ वाल असी उदिया लाइन्स ड्रॉ कर दिय अगर असी लाइक पोल लेके आने है सेम सेम पोल लेके आने तो एक दूसरे नूँ की कर दिया रिपल इच अधर कर दिया ठीक है अगर तुसी नूँ ही इदा हवा विच लटका दूंगे तो आटोमेटिकली एक लाइन दे विच आ जान गे नौर्थ ने तरती दे साउथ प पोल वाल जड़िया मेगनेटिक फिल्ड लाइन्स जड़िया मूव कर दिया ठीक है मेगनेटिक फिल्ड is the space around a magnet एक मेगनेट दे आरेद वाले जो space बन दिया विधिन विच इट इन्फ्लेउंस गान भी एक्सपिरियंस जड़ि अंदर ओधी इन्फ्लेउंस नूँ फिल्ड किता जा सकता माल लोसी एत्य चोटे-चोटे आरें दे पीस लाइके आनिया ता डेफिनेटली वो ट्रेक्ट हो जानगे मैगनेट दे अम सो उन्हों सी मेगनेटिक फिल्ड क्याता हुँ जिद्धाधा मेगनेट हो जिद्धा ओएगा उन्हीं ज्यास फील्ड हो सक दिया आची इस बेसीकली वचे दो तरा लाइक किया & Non Uniform Magnetic Field Uniform Magnetic Field की जिद दी हर पासे Ico-G ही Uniform Magnetic Field होवे सारे पासे Ico-G Magnetic Field होबए Crop Candice Candice Which is like Inλλard दारेक्शन इन्वर्ड ता मतलब किया बचे जिदा हूं तोसी अपने हाथ विच मुबाइल पकड़ेया हुया जेडा थोड़े सक्रीन दा बैक साइड पिछला जिते तोसी कवर चड़ा निया ओधर वाले पास से नू जे तोसी पैन बिलकुल सिद्धा खड़ा कार दूंगे इदा मतलब इन्वर्ड मतलब बार वाले पास से नू आ आउटवर्ड मतलब प्रपैंडिकुलर टू दा मैगनेटिक फिल्ड जिद्धर थोड़े सक्रीन ओधे बिलकुल उपर वाले पास से आउटवर्ड डारेक्शिन ओगया इदा लगलग तरह ना सी नू शो कर सकतिया बचे नौन उनिफर्म मैगनेटिक फिल्ड की हुँ दिया कि हर पास से इककोजी मैगनेटिक फिल्ड ना होना या ता इस तरीक के नाल भी हो सकतिया देख लो सारी या लाइन इककोज गानिया यह कॉप डवी हो सकतिया ठीक है सेनुन असी नौन उनिफर्म मैगनेटिक फिल्ड बोल दने या तो नेक्स दिच आप्रपरटी ऑफ मैगनेटिक फिल्ड लाइन इस तो माक्स दा लग तो कॉशन भी बन किया सकता या magnetic field lines are continuous and curved ठीक है continuous हुन दिगाया नौर्थ तो लेके south pole तक बचे continuously चाल दिगाया ते curved हुन दिगाया ठीक है curved सम दिख रिया कि these are curved the tangent and any point on the magnetic field line gives a direction of strength of magnetic field मानलो असी इस particular point दे उपर tangent बना रहे हैं इस तरीके न तो particular direction दसेगा कि किद्धरों किद्धर नू जा रहे है मानलो तुसी हुन एथे point ले रहे हैं ता direction इद्धर नू आजेगी ठीक है अगर इथे ले रहे हैं आप उपर वाला point ले रहे हैं ता direction इद् पूरी लाइन जा सिर्फ एक point ते जस्ट टच कर रहे हैं ठीक है टू magnetic field line do not intersect with each other बचे इलेक्टरिक फिल्ड विच भी most important सी दो electric field lines या magnetic field lines आपस विच इंटरसेक्ट क्यों नहीं कर सकते हैं टक्रा क्यों नहीं सकते हैं एदा मदला P point दे उपर एस P point दे उपर दो tangents है एदा मतलब एथे दो directions होन गया बट दो directions था होई नहीं सकते हैं which is not possible ठीक है नेक्स देखो widely space field lines represent weak magnetic field widely space मतलब जदो तुसी बहुत सारी बना दिनिया widely space हो गया एथे weak magnetic field होन दिया एथे संगनिया magnetic field lines है तो एथे strong magnetic field lines होन गया नेक्स देखो magnetic field line lately but contract longitudinally ठीक है so magnetic field line जड़िया contract कर जान दिया longitude मतलब इस पॉइंट दे उपर ठीक है so they represent a magnetic field which are real so magnetic field lines are not real असल विचता है सानून दिखाई नहीं दिन दिया अगर तुसी अपने अख़ा दे सामने magnet रख दूंगे तह magnetic field lines बच्चिया दिखाई नहीं दिन दिन दिखाई बट दे रीपर्जेंट बट उनना रीपर्जेंट इद्धा किता जान दाया कि ट्यों रेर लाइन्स है ठीक है सो इद्धा दी तुसी डाइग्राम बढ़ा सकते हैं कि नौर्थ तो साउथ पोल वल ते आना देखो नौर्थ तो साउथ पोल वल जड़ी मेगनेटिक फिल्ड लाइन्स जारियां नौर्थ तो मेगनेटिक फिल्ड लाइन्स बार निकर याथ तो ते आना देखो बार वालनों ड्रो किती हो यह लाइन्स है ठीक है साउथ विच अंदर आ रही है ता साउथ दे अंदर चली जाएगी सो इस चीज़ दा त्यान रखन बचे, similarly अगर तुसी डाइग्राम नो उल्टा दिनने, अधर नौर्थ पोल बना दिनने, अधर साउथ, ता मैगनेटिक फिल्ड लाइन इदर नो आजान गिया, ठीक है? जो अगर नौर्थ एदर आ, साउथ एदर हाता, बचे, मैगनेटिक फिल्ड लाइन इदर नो जा रिया, अगर नौर्थ उल्टा बना दिता, तो नौर्थ तो साउथ इस तरीके नाल बना साकने आज उसी, बचे, सिंपल जी एक डाइग्रामा, त्यान दिखो, एथे वी इद दिया, नौर्थ तो साउथ पोल वाल, मैगनेटिक फिल्ड लाइन जा रिया, बट इन्वर्ड, साउथ तो नौर्थ पोल वाल, मैगनेटिक फिल्ड हुंदी, सम्टाइब, MCQs या फिलिंग द ब्लांक दे विच पुचिया जा सागेदा, कि इंसाइड मैगनेटिक फिल्ड धिकित दर नौ धिया, डारेक्शन, धेन साउथ डू नौर्थ अगर आउटसाइड पूचिए जावे ता नौर्थ डू साउथ अगर तुसिघ बै लाइन या पोल नौर्थ ती है साउथ पोल तो नौर्थ तो साउथ पोल वाल इस तरह अना अंत्रेक्ट कर दिया. अगर स बचे किसे भी पॉइंट थे था नों के दिक्कत होवे या कुछ ना समय लगया होवे तो तुसी पुछ सकते हैं थेंक्यू सो मच